बिकॉम पार थर्ड के इंकम टेक्स लॉइंड प्रैक्टिस के पेपर में बच्चों इंकम फ्रम अदर सोसे हम लोग देख रहे थे उसी की एक और प्रब्लम मैं आज आपको उसे शेर कर दी हूँ पार एर्थ के अंतरगत इसके अंतरगत बच्चों हमने इंटरेस्ट अन सेक करता था उसको मर्च कर लिया गया तो यहां पर यह कुष्चन उसी का है इसके अंतरगत हम रमेश की इंकम से ले रहे हैं दो जार नीस वीस में उसने जो इंकम्स अंकी है डिफरेंट से उन पर टैक्स किस प्रकार से अदर सर्स में लगा जाएगा तो प्रब्ली मतलब एक करें सही समझ लिजी की अदर सर्स में हमने सेक्योरिटी का जो चेप्टर मर्च किया है यह उसी का क्यूस्टन है तो बच्चों थोड़ा सही मुश्किल है इसको ध्यान से आपको देखना होगा कुछ लॉजिक्स इसकी पीछे हैं वो मैं आपको पहले समझा जेती हूँ क्य इसमें और यहां पर आपकी पटेल चौधरी की बुक है इंकम टेक्स में तो आप उस पर चौधरी प्रकारशन की बुक खरी लिजी नई बीसिक इसकी और उसमें इस प्रकार से कुष्टन को आप सौल करीए और नहीं आन पर वाटसर ग्रूप में मुझसे आप शेयर कर सकत आप क्योंकि इंकम टेक्स को एक लोजिकल वे में आपको पढ़ना होगा यह इतना असाल नहीं पिछले पुरानी बुक से अगर आप पढ़ते हैं तो आपको उसमें दिक्कत आ सकती है तो नई बुक खरीदें और उससे इस कृष्टन को करें तो देखी बच्चों किस प्र ठीकें क्योंकि अगर आपको नेट अमाउंट दिया है तो आपको ग्रॉस कहना पड़ता है तो यहां पर सीधे ही जो आपका अंकित मुले वो ग्रॉस कहलाता है अलड़ी फेस वेल्यू जितने पर आपने खरीदा है उस पर आपको उसका इंट्रस काल्कुरेट करना होगा ठीकें इंट्रस चैमाई भी हो सकता है और यहली भी हो सकता है जैसे सिक्यूर्टी में आपको का गया हो ऐसे लेना है अब यहां कुछ नहीं का है तो आप इसका पूरा यहली ले लिजीगा पोर ट्रस बॉन खरीदें आपने उस पर 10,000 के उस पर 7% का है गोर्नमेंट पेप परसंट डिबेंचेस आपने कोपरेटर सोसाइटी के खरीदे हैं और प्रिफेरेंश शेस पे इंडियन कंपणी की प्रिफेरेंश शेस पे आपको बीच जार पे 15% का डिवीडेन मिला है तो डिवीडेन जो है वह बारती कंपणी का यह टेक्सिबल नहीं होगा तो यह आप आपको यहां नहीं लेना होगा बाकी के कैलकुलेशन करके अपन को लेना पड़ेगा ग्रॉस अमाउंट फिर इसमें आपको नीचे यह का गया है कि उप्रोक्त विडियों को पर ब्याज का भुकतन हमेशा प्रतिवर्ष एक जून और एक दिसंबर को किया जाता है यह दो आपने को देखना होगा कि आपने कब खरीदे हैं 19-20 के दौरान खरीदे तो दोनों का 6-6 माही लेकर के साल बर का लेंगे और अगर कोई विडियों की डेट ही देदे कि आपने साल के बीच में खरीदा जैसे एक जून और एक दिसंबर के बीच में खरीदा हो सब्टमबर म पने साल के बीच में खरीदा होस्त पर जटमदा कि छरू जब एक और अपने साल चल रहा है 1–31 cm अगर मालीजी आपने मेंम खरीदे यह यह रोएब अपरेल सर्वर का ले यह पर लेंगे और कही झाय रेए निगी तो इस ंपे वाद खरीदकी खरीदे की, अगर में मानते ह कि इसी बात है, इसको ज़्यादा परेशान नियुक्षिण नहीं हुना है, आपको स्रब यह देखना है, जिस दिन security का ब्याज मिलना है उस दिन इसको सौमी कोन है यहनि खरिदना बेचना मार्केट में चलता रहागा, आपको स्रब यह देखना है ब्याज उसी आपने को दिया जागा जो कि उस दिन उस प्रतिवुति का स्वामी है ठीक है केवल ओनर को उसका ब्याज दिया जाता है तो लावाश को भुकतान भाई में किया जाना है और 1 सितंबर 2019 को उसने 20,000 रुपे का 8% वाले UP सरकार का एक रिन खरीदा 20,000 गौर्मेंट पेपर है यूपी गौर्मेंट लॉन पेपर वो बॉन बॉन्ड है उन्होंने 20,600 रुपे में खरीदे अब इस पर ब्याज देखी बच्चों कब है 30 जून को और 30 दिसंबर को दे और आपने सिक्यूरिटी को कब खरीदा 1 सब्टेंबर 2019 को इसका मतलब 30 जून के बाद आपने खरीदा है तो 30 जून के बाद खरीने के कारण 1 सब्टेंबर 2019 को खरीने पर आप यह मत सुमिए ना कि 19 से लेकर 1 सब्टेंबर 2019 से ब्याज देंगे नहीं क्योंकि ब्याज की रेट फिक्स है ऐसे थोड़े हो का प्रतिबुती के लिए जब जो खरीदेगा उसके लिए बार-बार कैलकुलेशन होगी नहीं होगी चैच्छे माही कैलकुलेशन होगी 30 जून को जो सवामी था उसको मिल गया उसके ब्याज और 1 सब्टेंबर को इनका टांजेक्शन हुआ चालकुलेशन करके आप 8% into 6 महीने का उसको दे देंगे एक गटा दो करके calculation कर देंगे इसकी चलिए आगे चलते हैं ये सब तो प्रतीबुतियों के बैज अपन लिखेंगे फिर इस उद्दिशी के लिए उन्हें ने अपनी बैंक से 12,000 पाइगा लॉन भी लिया है 8% की दर से तो बैंक क्या करेगा, सारे उसके commissions है ये सब ये बैंक में, अकांट में आपके collect ओजय हो जाँगे, बैंक का काम यतना सा कि आपके commission को कथा करता है अपने आपके account में जम्मा होना जाता कि या फिर जो जम्मा होगा असपे 8% ले ले लिगए आप से commission फ्री में तो आपके लिए कोई काम नहीं करेगा ना तो वो आपके लॉन पर 8% की दर से Commission Bank ले लेगा चलिए आगे बरते हैं इसके बाद किया हो बैंक ने Commission ले लिया है ना ना नहीं बैंक ने उनको रंड लिया था 8% की दर से आपने बैंक से लॉन लिया था यह तो दो बाते हैं यहां पर एक तो आपने बैंक से 12,000 की दर कारेंड लिया है तो 12,000 पर 8% की दर से बैंक ले लेगा आपसे लॉन पर ब्याज दूसरा यह कह रहा है कि बैंक ने 2% कमिशन आपकी वसूली के लिए 2% कमिशन लिया है तो जो भी आपने पैसा कठा किया आपका उस पर 2% कमिशन ले लेगा आपसे और अगर आपने प्रतिभूतियां खरीदी हैं तो उस पर भी वह आपसे 1% ले लेगा अब इसने देखना आपने कौन सी खरीदी ह और कौन सी बेची हैं उन पर कमिशन वसूल होगा तो उस पर अपने पैसा लेगा पर सूचित नहीं है जनता का सारवानित भी नहीं है जनता में सारवानित का रूल बच्चों यह है कि अगर किसी company में सारवानित नहीं है तो फिर क्या होगा कि 5000 से कम होने पर भी ब्याच पर जाएं TDS से कम ब्याच पर भी TDS होगा वैसे 5000 से कम ब्याच पर TDS नहीं होता है और भारती company का मैंने आपको बताई दिया कि उसका dividend जो है taxable नहीं होगा और interest पर TDS में आपको बताई दिया कि 2% की दर से cooperative society के interest पर TDS नहीं होगा है ना यह ध्यान रखना होगा cooperative society का और bank loaner interest में आपको बताई दिया बाकी को जो भी आपको gross income दी उसको आपको TDS जोड करके gross net अगर दे रिखियो तो gross करके शामिल किया जाएगा चलिए अद देखते है इसको question को किस प्रकार से हम solve कर रहे है देखिए आपके question में दिया वो था 8% municipal debentures थे देखिए पहला वाला point 8% municipal debentures 27,000 के 27,000 पर 8% की calculation करिए 2160 ठीक है 7% port trust bond थे यह आपके कितने के थे port trust bond 10,000 पर इस पर 7% से calculation करिए तो यह आगया आपका 700 रुपे ब्याज आ गया ठीक है government paper आपके कितने के थे government paper थे आपके 15,000 के 15,000 पर 10% से जो है आपका salver का ब्याज जो है 1500 रुपे हो गया tax free debentures थे लेकिन 36,000 के जो है यह tax free है 10% तो इस पर निकालने के बाद ने इसको अपने क्या किया है gross करके लिखा है तो यह 4,000 रुपे हो जाएगा 9-10% इसका tax free debentures को gross किया जाएगा चलिए इसी तरह से जैपूर spinning mil का देखी क्या हाल है जैपूर spinning mil के आपने सारे 7,000 के debentures खरीदे है तो उस पर आपको 10% की दर से उसका ब्याज हो जाएगा तो यह सारे 700 रुपे हो जाएगा UP government loan के देखिए UP government loan जो आपको दिया है वो question में दिया है UP government loan मैंने आपको बताया था 20,000 का है 20,000 into 8,100 into 1,200 आदे साल का आपने इसका ब्याज ले लिए आदे साल के ब्याज की वज़या में आपको बता दी कि हमारी security का ब्याज क्योंकि इसने September 19 में transaction किया उसके बाद केवले की ब्याज की जट आती 31 December तो उसको उसी दिन का ब्याज मिल जाएगा अपने अपने एम्याज किया कि ये सब ग्रोस है, अगर आपको देता कि इस प्रतभूति के अभ्याज उसे प्राप्त हुआ तो प्राप्त हुए को आप किया करते ह criter कि भी लिए धिंक है, तेक्स उसका करते होगा, तो उसको टेक्स काटते चले जाएंगे तो आपको लास्ट में प्राक ऐसे लेगा कि आप टेक्स की लिमिट में आभी रहें की निया रहें अभी हम जो हैं उसकी क्लाइमेक सीन पर जाने वाले आपका कोर्स पूरा हो रहा है जी टी आई का चेप्टर होगा टोटल इंकम का तो वहाँ पर हम देखेंगे कि पांचो हैट्स की इंकम में से टोटल करने के बाद फिर उसमें से डिड़क्शन मिलने के बाद आपकी जो इंकम होती वह टेक्सिबल इंकम है की नहीं है और आल पिक्चर आपको क्लियर होगी तो यह सब अच्छे समझ में आगे कि ग्रॉस क्यों हो रहा है और नहीं है तो मैंने आपको एक वर्ड यह भी का था कि फिलाल रटल यह अगले चेप्टर में समझ में आ जाएगा तो अगले चेप्टर में आप देखेंगे इसको की हमें ग्रॉस करके फिर उसपे जाह हैं हम देखेंगे टेक्स की कल्कुलेशन करेंगे अगर आप टेक्स की लिमिट में आ रहा हैं तो ही टेक्स देंगे इसलिए यहाँ पर फिलाल, भाई, पोर ट्रस्ट वाले और आपकी गौर्णमेंट पेपर वाले, मिनिस्पर डबेंचर वाले इतना दिमाग नहीं लगाएंगे, वो तो आपको कहेंगे, भाई यह लोग, आपको हमने इसका इतना ब्याज बनता है, इतना आपका इंकम बनती ह और अगर आपको net दे रहे हैं, तो आप जब अपनी calculation करें तो उसको gross करके शामिल कर रहे हैं, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, collection charges आपसे bank ने ले लिए, bank ने कितने 2% लिए हैं, ठीक है, तो collection charges की total की calculation आपको इसमें दे रखी हैं, नीचे देखिए, कि किस प्रकार से ज साथ सो ठीक है, और चार जार और साथ सो पचास और आट सो और पन्परा सो, नौजार एक्सोन पचास पर अपने जो हैं, इसका टू परसें की दर से commission bank ने आपसे वसूल कर दी हैं, क्योंकि 90% पर जो हैं, एकत्री की राशी पर ना, उसमें से tax कटने के बाद में, जो आपक करना की गई है, ठीक है, इसी तरह से जहें, चार जार आपको बताई था, कपड़ा मिल कंपनी के उनका पांच जार से जादा नहीं होन पर कर्मुक्त अने काण उसको ब्याज को सकल बना गया है, ठीक है, तो ये चार जार, चार तीस सो को 100 बटा नब्बे करके, 4000 अपन नही इंटरस्क लिए आप से, इनको जोड़ लिया, आपने तो ये हो गया है, 723 रुपे, तो 9910 में, 723 आपने माइनस किये, तो आपकी इंकम आती 9167 रुपे, और ये कॉपरेटिस सोसाइटी के अलक से इंकम है, क्योंकि उसके कलेक्शन चार्जिस आपको अलक से लेने हैं, औ अपने आप जानो, हमारो तो ये अमाउंट है, ये ले लो, तो बैंक क्या करता है, फिर उस पे पहले ही जुड़ा हुआ है, तो ग्रॉस अमाउंट क्या लाता है, ठीक है, कड़ोती नहीं की, तो इसलिए सकल राशी उनको बैंक को प्राप्त हो गई है, और उस पर उनने ज शॉर्ट नोर्स बनाईए, क्योंकि कोर्स की लिमिटेशन है, तो इतना डिटेल हम, इंकम टेक्स आपको नहीं पढ़ा सकते हैं, लेकिन मेरे को काफी इसका लंबा एक्स्पिरेंस है, तो आप कभी भी अगर पूछते हैं, तो अपने क्विश्टन करते वे साथ में, बाद में अनसॉल्ब भी करिए, और जहां प्रब्लम आती है, आप मुझसे शेयर कर सकते हैं, धन्यवादे